पिछले कुछ वक्त से शक्ति अस्तित्व के हसास की शो को लेकर सोशल मीडिया पर नया ही जगड़ा देखने को मिल रहा है यह जगड़ा है नए हर्मन के रूप में सिजेन खान को शो में लाने को लेकर फैंस इस पास से नराज हैं कि विवेंद की बजाए किसी दूसरे अक् पड़ी है शोकी प्रीटो यानि की अक्टरस काम्या पंचावी भी जिस तरह से सिजेन को लोग अपने निशानी पर ले रहे हैं उसे देख काम्या ने विवेंद के साथ उन्हें कंपेर किये जाने पर एक लंबा पोस्ट शेर किया है और इससे सरासर गलत भी बताया है काम् पर बोस्ट में लिखा हर्मन प्रीतों की फिर वही नोग चोंट जैसले रिपेक्षो और किर्पने का लिघ? कामय के इस पोस्ट को करने के बाद जहां कुछ लोग उनकी बातों से सहमत नजर आए तो कई इस बात पर अड़े रहे कि सिजेन हर्मन के रोल के लिए बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है आपको बता दे कि खुछ सिजेन भी एक इंटर्व्यू में इस बात को कबूल कर चुके हैं कि विवेन को इस शो में रिप्लेस करना उनके लिए आसान फैसला नहीं है लेकिन उन्हें ये पूरी उमीद है कि लोग उन्हें धीरे-धीरे पसंद जरूर करेंगे आपको बता दे कि शक्ती शो से सिजेन ने छोटे पर देपर तक्रीबन 12 साल बाद वापसी की है ऐसे में उनका इस शो में विवेन को रिप्लेस करने से फैंस काफी दुखी भी नजर आ रहे हैं आपको बता दे कि makers ने पहले विवेन को ही शो में लाने की planning की थी लेकिन किनी वजों से विवेन ने शो को दुबारा जॉइन करने से मना कर दिया इसके बाद script की demand को देखते हुए makers ने नए हर्मन के रूप में सिजेन खान को लाने का फैसला किया हाला कि देखना तो ये है किसी जिन को लेकर फैंस का गुसा कब तक शांत होता है और वो उन्हें कब तक नए हर्मन के रूप में एकसेप्ट कर पाते हैं